Sinhasan Battisi की पच्चीसवीं कहानी, trinetrai Putli की कथा। एक के बाद एक करके लगभग 24 पुतलियों ने राजा भोज को महाराज Vikramaditya की कहानी के जरिए 24 गुणों के बारे में बता दिया था, जिसे जानकर वह बहुत हर्षित हुए। इसके बाद बारी थी 25वीं पुतली की। जैसे ही राजा भोज Sinhasan की ओर बढ़े, उन्हें 25वीं पुतली ने रोक लिया और कहानी के माध्यम से महाराज Vikramaditya के एक और महान गुण के बारे में बताने लगी। महाराज Vikramaditya अपनी प्रजा को अपनी संतान के जैसा मानते थे और हर हाल में सुखी देखना चाहते थे। इस कारण वे भेष बदलकर अक्सर नगर में घूमते और प्रजा के दुखों को जानकर उसे नीति के अनुसार दूर करने की कोशिश करते थे। शायद यही कारण था कि महाराज Vikramaditya की प्रजा सुखी और संपन्न थी। उनकी प्रजा में एक ब्राह्मण और एक भाट का परिवार ऐसा भी था जो कि बहुत गरीब था, लेकिन कभी भी उन्होंने कोई शिकायत नहीं की और जितना मिला उतने में संतोष करके रहते थे। वे और लोगों के जैसे राजा के पास कभी भी अपना दुखड़ा लेकर नहीं गए। उनका मानना था कि उन्हें भगवान ने जरूरत के हिसाब से पर्याप्त अन्न और धन दिया है। धीरे धीरे समय बीतता गया और अब ब्राह्मण और भाट दोनों की पुत्री की आयु विवाह योग्य हो गई थी, लेकिन उनके पास इतना धन नहीं था कि वे अपनी पुत्रियों का विवाह करवा सकें, क्योंकि वे दिन भर में जितना भी धन अर्जन करते थे वह केवल उसी दिन के लिए ही पर्याप्त हो पाता था। दोनों की पत्नियों ने अपने पति के सामने पुत्रियों के विवाह की और अपर्याप्त धन की बात कही। भाट ने कहा कि जब भगवान ने संतान दी है तो इसके भविष्य के बारे में भी वही कुछ करेगा। उधर ब्राह्मण ने कहा कि थोड़ा समय दो, कुछ न कुछ हो जाएगा, लेकिन दोनों की स्थिति पहले के जैसी ही रही। एक दिन भाट ने विचार किया कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, मैं दूसरे देश जाकर वहां से धन कमाकर लाऊंगा। इधर ब्राह्मण ने सोचा कि वह जिन यजमानों के यहाँ पूजा पाठ करता है उनसे कुछ बात करके देखूंगा। भाट ने दूसरे दिन ही गमन कर दिया और कई देशों में जाकर सेठ, राजा, मजाराजाओं को अपने नाटक और मजाकिया बातों से हंसा हंसा कर खूब खुश किया और बदले में उन्होंने भाट को बहुत सा धन उपहार के रूप में भेंट दिया। जब पुत्री के विवाह योग्य धन इकट्ठा हो गया तब उसने अपने राज्य की ओर प्रस्थान किया, लेकिन पता नहीं कैसे मार्ग में चोर लुटेरों को उसके धन की भनक लग गई और उसे लूट लिया। वह निराश खाली हाथ घर आ गया और अपनी पत्नी से कहा कि मैंने पूरा प्रयास किया, लेकिन शायद भगवान को यही मंजूर था। अब वो ही पुत्री के विवाह की व्यवस्था करेगा। तब दुख और गुस्से के आवेश में पत्नी ने कहा कि तुम तो ऐसे बोल रहे हो कि जैसे भगवान राजा Vikramaditya को सपने में कहेगा हमारी मदद करने के लिए। भाट ने कहा, क्या मालूम ऐसा ही हो। महाराज Vikramaditya ने भाट की बात सुन ली और हंसते हुए आगे बढ़ गए।
वहीं दूसरी ओर ब्राह्मण ने भी अपने यजमानों से घुमा फिराकर धन की बात की, लेकिन किसी ने भी उसकी बात पर गौर नहीं किया और वह भी खाली हाथ अपने घर आ गया और अपनी पत्नी को सारा बात बता दी। तब पत्नी ने कहा कि अब भगवान कुछ नहीं करने वाले, आप कल महाराज विक्रमादित्य के पास जाकर उनसे ही मदद की गुहार करो। तब ब्राह्मण ने कहा कि मैं ऐसा ही करूंगा और कल ही महाराज विक्रमादित्य से मदद की प्रार्थना करूंगा। दूसरे दिन सुबह सुबह ही महाराजा विक्रमादित्य ने दो सैनिकों को भेजकर ब्राह्मण और भाट को दरबार में बुला लिया। महाराज ने भाट को दस लाख स्वर्ण मुद्राएं दी और विवाह की शुभकामनाओं के साथ विदा किया। वहीं दूसरी ओर ब्राह्मण को केवल दस हजार स्वर्ण मुद्राएं देकर ही विदा कर दिया। तब महाराज से एक दरबारी ने पूछा कि महाराज, आपने दोनों में भेदभाव क्यों किया? महाराज ने उसकी बात सुनकर कहा कि भाट ऊंची जाति का न होकर भी भगवान पर भरोसा रखता था और मुझे उसने भगवान का प्रतिनिधि बनाया था। वहीं ब्राह्मण को भगवान के ऊपर पूरा भरोसा नहीं और उसने भगवान के स्थान पर मुझ पर भरोसा किया, इसलिए मैंने उसकी इंसान के जैसे ही मदद की। आगे की कहानी दूसरी वीडियो में देखेंगे। ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।